नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे ये जो मार्केट में करेक्शन स्टार्ट हुआ है तो ये कितना डीप और जा सकता है या फिर यहीं से निफ्टी बाउंस बैक करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट हम क्लियर करेंगे इस वीडियो में। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 के वीडियो में मैंने आपको क्लियरली एक पॉइंट समझाया था कि जो हमारी स्ट्रेटजी है उस स्ट्रेटजी के हिसाब से ऑलरेडी मार्केट ने हमारा टारगेट अचीव कर दिया है। अब मार्केट यहाँ से कहीं नहीं जाएगा, ना कहीं बढ़ेगा और ना कहीं घटेगा, तो एक रेंज के अंदर ही स्टक रहेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर हम वन मिनट के चार्ट पे जाते हैं तो सबसे पहले आप देखो यहाँ पे, ठीक है, तो ये आज का ट्रेडिंग सेशन था। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट ने सबसे पहले आपको यहाँ पे हमारे स्ट्रेटजी का रूल के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम वन मिनट का हाई और लो मार्क कर लेंगे। तो हमारा ये एक रेड कैंडल बनी, उसके ग्रीन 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 बन के यहाँ पे रेड मिली, यहाँ कॉम्बिनेशन कंप्लीट हुआ, यहाँ पे हाई ब्रेक हुआ और हाई ब्रेक जब होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे एक शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करी और डे लो का टारगेट हमें यहाँ पे मिल गया। ठीक है, तो ऑलरेडी अगर देखा जाए तो ऊपर से करीब करीब सत्तर पॉइंट का ये फॉल है वन वे, और इस फॉल में काफ़ी अच्छे प्रीमियम पुट साइड के जंप हो गए। सेम चीज़ आप देखोगे तो बैंक निफ्टी में आप देख सकते हो, यहाँ पे वन मिनट का चार्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रहा आपका चार्ट। यहाँ पे आपको क्या करना है, वन मिनट का हाई और लो मार्क करना है। तो ये आपका हाई हो गया, ये लो हो गया, इसने हाई को ब्रेक किया, यहाँ से शॉर्ट क्रिएट हुआ, नीचे आया, ऊपर पुल बैक किया, फिर दोबारा से नीचे गिर के इसने डे लो का टारगेट इवन प्रीवियस जो क्लोजिंग थी वहाँ तक का टारगेट यहाँ पे हिट कर दिया था। ऑलरेडी यहाँ से अगर देखा जाए तो 300 पॉइंट का ये वन वे फॉल था। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अब ये धीरे धीरे रिकवर करना स्टार्ट कर देगा और फिर दोबारा से सेलिंग के लिए नीचे आ जाएगा। तो ऑलमोस्ट पूरा रिकवर हो गया मार्केट और सेकेंड हाफ में दोबारा से नीचे गिर गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे सेकेंड हाफ में ये दोबारा से सेलिंग आ गई है। तो ये सिंपल सी स्ट्रेटेजी है। इस स्ट्रेटेजी में अगर आपने एक भी टारगेट ले लिया तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। बाकी अगर आप पूरे दिन की रेंज देखोगे तो पूरे दिन ये इसी रेंज के अंदर कामकाज किया। यहाँ से ये रिकवर हो गया, फिर थोड़ा ये साइडवेज चला गया, ऊपर जाने की कोशिश करी, फिर ये दोबारा से सेल ऑफ में चला गया, फिर थोड़ा देर साइडवेज चला गया, फिर यहाँ पे दोबारा से सेल ऑफ में आ गया। अब यहाँ पे एक पॉइंट आता है, देखो बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछते हैं कि हमें कौन सा ऑप्शन लेना चाहिए, आउट ऑफ द मनी लेना चाहिए, दस रुपये का ऑप्शन कब लेना है, कब एट द मनी में काम करना है। तो इसके रिगार्डिंग मैं कल एक वीडियो आपको दे दूंगा, एक वीडियो मैं कल पोस्ट करने वाला हूँ, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। जो लोग इस स्ट्रेटजी पे काम करना चाहते हैं और उसको समझना चाहते हैं तो मैं कल एक वीडियो आपको शेयर करूँगा। उस वीडियो में मैं सारे वो क्वेश्चंस होंगे जो यूट्यूब पे आप कमेंट कर रहे हो जिसके बारे में आपने पूछा है उसके आंसर दूंगा, और प्लस मैं स्ट्रेटेजी को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा आपको। हालांकि एक्सप्लेन मैंने पूरे मल्टीपल टाइम्स किया हुआ है क्योंकि ये सबसे सिंपल चीज़ है। मेरे पूरे एंटायर करियर में ये सबसे सिंपल स्ट्रेटेजी मैं डेवलप कर पाया। इसमें 80 टू 85% की एक्यूरेसी रहती है और हमेशा एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बनता है। ज़्यादा मेरे को कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे टारगेट अपने आप ही मिल जाता है। ठीक है, तो मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा और प्लस आपके जो क्वेश्चंस होंगे उनका मैं आपको आंसर दूंगा और प्लस और भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हो सकते हैं वो मैं आपको शेयर करूँगा। तो कल के दिन मैं आपको वो वीडियो शेयर कर दूँगा, तो आप ज़रूर उस वीडियो को देखिएगा। अगर आप मार्केट में कुछ लर्निंग करना चाहते हो, कुछ अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हो तो आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा, नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको प्रॉफिट मिले ही मिले, क्योंकि मैं सिर्फ आपको एज ए न्यूट्रल होके आपको चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे मेरा मेरा कोई आपसे होप नहीं है कि आपको कल को प्रॉफिट मिलेगा तो आप मुझे कुछ पेमेंट कर दोगे या मेरा कोई कोर्स खरीद लोगे। मेरे सारे कोर्सेज मैंने फ्री कर दिए हैं, अब मैं कोई कोर्स सेल नहीं करता हूँ यहाँ पे। रेफरल प्रोग्राम मैं कुछ चलाता नहीं हूँ यहाँ पे, और जो भी एक रेफरल ब्रोकर है एस एस में, वहाँ पे आप अनलिमिटेड ट्रेडिंग कर सकते हो ट्रिपल नाइन में, तो वहाँ से भी कोई मेरे को बड़ा पेमेंट नहीं आने वाला, ठीक है ना। क्योंकि जाहिर सी बात है जब हज़ार रुपये में अनलिमिटेड ट्रेडिंग हो रही है तो आपकी कोई ब्रोकरेज भी जनरेट नहीं हो रही है, तो ब्रोकरेज जनरेट नहीं हो रही है तो वहाँ पे भी मुझे कुछ नहीं मिलने वाला। तो एज ए न्यूट्रल होके मैं आपको कुछ चीज़ें बताने की कोशिश कर रहा हूँ जो आपके काफ़ी हद तक काम आ सकती हैं, अगर आप थोड़ा सा उसमें डिसिप्लिन बनाओगे और थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग रखोगे। एज आ ये समझ लो कि जो मैंने मार्केट से सीखा है, एक्सपीरियंस जो मार्केट में मैंने ऑन स्क्रीन समझने की कोशिश करी है, वो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। आप 10-15 दिन 20 दिन इसको करके देखिए, आपको अपने आप कॉन्फिडेंस आ जाएगा। फिर आप कहोगे कि हाँ यार ये स्ट्रेटेजी काफ़ी अच्छी काम कर रही है। तो ये चीज़ मैं ऑलरेडी पिछले एक साल से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कंटिन्यू बता रहा हूँ, हर एक वीडियो में आपको मार्किंग करके बताता हूँ, टारगेट बताता हूँ। इसीलिए बताता हूँ ताकि आपको ट्रस्ट आए। थोड़ा सा ट्रस्ट फैक्टर का इशू है, एक बार कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट बन जाएगा, आपका पैसा आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। अब एनालिसिस कर लेते हैं मार्केट की। तो देखो सिंपल ही चीज़ है, दो दिन की छुट्टी आपका सैटरडे संडे छुट्टी, अब Monday को मार्केट खुलेगा। तो दो दिन के बाद मार्केट का सेंटीमेंट कैसा रह सकता है उस चीज़ को हमें समझना है। तो सबसे पहली चीज़ आती है यहाँ पे, अगर हम ऑप्शन चेन डाटा को देखते हैं तो जाहिर सी बात है मंथली एक्सपायरी होगी ये, ठीक है, मंथली एक्सपायरी है तो मंथली एक्सपायरी अब आपकी निफ्टी और बैंक निफ्टी की थर्सडे को होगी। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि थर्सडे को एक्सपायरी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो उन्नीस सात सौ की कॉल पे 54 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और उन्नीस सात सौ की जो पुट है वहाँ पे करीब 71 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं जो पुट राइटर्स हैं वो ये समझ रहे हैं कि मार्केट में अभी देखा जाए तो मार्केट ऑलरेडी गिर चुका है तो एक बाउंस बैक आ सकता है, ठीक है। इसीलिए पुट राइटर्स आपको उन्नीस सात सौ की पुट पे काफ़ी अच्छा 71 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के तौर पे उन्नीस आठ सौ आपके लिए है। उन्नीस आठ सौ के ऊपर जब तक नहीं निकलता तब तक आप ये मत समझिएगा कि मार्केट बहुत ज़्यादा बाउंस कर जाएगा। उन्नीस आठ सौ पे आपको रेजिस्टेंस फेस करता हुआ दिखाई देगा। नीचे कहाँ तक जा सकता है, जाहिर सी बात है उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास, पाँच सौ साठ नेक्स्ट टारगेट निफ्टी का हो सकता है। क्यों हो सकता है उसका एक्सप्लेनेशन मैंने आपको सुबह भी दिया था कि बैंक निफ्टी ने अपना 50 डे मूविंग एवरेज ब्रेक कर दिया है। अगर आप देखोगे यहाँ पे निफ्टी ने अभी नहीं ब्रेक किया, निफ्टी उसके पास है, ठीक है। तो यहाँ से हो सकता है एक बाउंस बैक आ जाए। तो ये जो लेवल है वो है आपका उन्नीस हज़ार छः सौ बत्तीस का। तो हो सकता है Monday आपको थोड़ा सा एक सेलिंग देखने को मिले और उसके बाद आपको पुल बैक आके ऊपर क्लोजिंग आती हुई दिखाई दे सकती है, क्योंकि ये एक सपोर्ट का एरिया बन सकता है, ठीक है। अगर आप बैंक निफ्टी को देखोगे यहाँ पे, बैंक निफ्टी के अगर डे चार्ट में जाते हैं हम तो यहाँ पे आप देखो स्टडीज़ में जाएंगे तो मूविंग एवरेज में यहाँ पे आप देखोगे तो 50 डे मूविंग एवरेज को इसने ब्रेक कर दिया, ऊपर भी गया था तो इसी लेवल पे रेजिस्टेंस लेके नीचे आया है। तो बैंक निफ्टी ने ब्रेक किया है, निफ्टी ने अभी ब्रेक नहीं किया है। तो हो सकता है बैंक निफ्टी एक बार यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंस कर जाए, ये ध्यान में रखना। मैं ये नहीं बोल रहा कि सपोर्ट ले लेगा, मैं ये बोल रहा हूँ कि हो सकता है ये बाउंस कर जाए, क्योंकि ऑलरेडी आप चार ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी हद तक अच्छे खासे गिर चुके हो, तो यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। उसके बाद जब दोबारा से नीचे आएगा तब ये ब्रेक कर सकता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर आप देखा जाए तो यहाँ पे देखो जो लेवल्स हैं वो मैं आपको यहाँ पे मार्क कर देता हूँ, ठीक है। आपका ये लेवल है उन्नीस हज़ार छः सौ बत्तीस जो कि 50 डे मूविंग एवरेज है। अब इसके बाद अगर ये ब्रेक होता है तो इसके बाद जो टारगेट है वो सीधा सीधा आपके पास यहाँ पे जो नेक्स्ट टारगेट आएगा वो आएगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास और फिर उन्नीस हज़ार पाँच सौ। तो ये आपके पास एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन हो सकता है उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास से लेकर पाँच सौ का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि यहाँ से मार्केट बाइंग आ सकती है, जैसे यहाँ पे आई मॉर्निंग में, वैसे ही यहाँ से भी एक बाइंग आ सकती है। ऊपर जब तक आप इस लेवल को क्रॉस नहीं करते उन्नीस आठ सौ को, तब तक तो आप बिल्कुल नेगेटिव हो, समझ लो ये बिल्कुल नेगेटिव एरिया है इसके नीचे। इसके ऊपर अगर आप जाते हो तो थोड़ा बहुत बाइंग आ सकती है उन्नीस हज़ार आठ सौ चालीस, उन्नीस हज़ार आठ सौ नब्बे की। ये सब ऊपर के जो लेवल होंगे सारे अटक अटक के मार्केट जाएगा। वन वे में शायद ही जाए यहाँ पे, और वन वे में एकदम से मूवमेंट ऊपर होना है थोड़ा सा मुश्किल है। बट एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, देखो यहाँ से मार्केट गिरा, पुल बैक आया, यहाँ पे दोबारा से गिरा, अगर ये यहाँ से बाउंस करता है तो क्या है एक शॉर्टर टाइम फ्रेम में एक डब्लू फॉर्मेशन हो चुका होगा, तो फिर यहाँ तक मार्केट ईजिली आ सकता है, ठीक है। उसके बाद ये दोबारा से नीचे की तरफ गिर सकता है, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी के लिए अगर आप देखोगे तो सिंपल सी चीज़ है, बैंक निफ्टी में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। बैंक निफ्टी के लिए आप चाहो तो यहाँ से एक ट्रेंड लाइन इस तरीके से खींच लो, ठीक है, चाहे आप इस लो पे खींच लो चाहे इस लो पे खींच लो, तो ये एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट का काम कर सकती है, ठीक है। इतना आप ध्यान में रखिए। क्यों? क्योंकि ये जो पर्टिकुलर एरिया है इसमें मार्केट ने काफ़ी हद तक बहुत टाइम गुजारा था, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर एरिया है आपका चवालीस हज़ार से लेके चवालीस हज़ार दो सौ का, ये एक सपोर्ट एरिया है, यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया तो वो रिकवरी दिखा सकता है, ये पॉइंट आप समझ लो। अब यहाँ पे क्या है, ये टाइम पास करने वाला जोन हो गया। अब ये पैंतालीस हज़ार से लेके चवालीस हज़ार का जो जोन होगा ये आपका टाइम पास जोन है, इसके बीच में थोड़ा सा टाइम पास कर सकता है मार्केट, ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम में चलें तो 15 मिनट में आपको दिखेगा कि ये आपका इम्पोर्टेंट लेवल है, ठीक है। ऊपर मैंने आपको बता ही दिया कि जब तक आप पैंतालीस हज़ार के ऊपर नहीं जाएगा, देखो सिंपल ही चीज़ है, बैंक निफ्टी पॉजिटिव कब होगा ध्यान रखना, जब तक ये स्विंग नहीं निकलेंगे। अब देखो ये स्विंग बन गए हैं, आपको ये एक स्विंग मिल गया, ठीक है, ये एक स्विंग मिल गया है, प्लस ये एक स्विंग मान सकते हो, ये एक स्विंग मान सकते हो। तो अभी क्या कर रहा है मार्केट, कंटिन्यूसली ये स्विंग सारे लोअर साइड पे हैं, जब तक ये स्विंग दोबारा से ब्रेक नहीं होंगे तब तक मार्केट पॉजिटिव नहीं हो सकता। तो ये पॉइंट ध्यान में रखना, जब तक ये एक आध स्विंग ब्रेक नहीं होता तब तक आप ज़्यादा पॉजिटिव साइड पे काम मत करिएगा, सेलिंग साइड पे ज़्यादा फोकस करिएगा। ये पॉइंट मैंने आपको कल भी बताया, अगर आपको कोई अच्छा पुल बैक मिलता है आप डेफिनेटली उसको सेल साइड पे यूज़ करो, थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा बट आपको अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो ये स्ट्रॉन्ग पुल बैक आया और फिर ये सेलिंग आपकी तुरंत आ गई, ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं लगा, जबकि इसको ऊपर जाने में थोड़ा सा टाइम लगा, टाइम पास किया, उसके बाद इमीडिएटली शार्प सेलिंग आ गई यहाँ पे। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देख लेते हैं। करंटली इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं तो डाउ फ्यूचर फ्लैट है ऑलमोस्ट ग्यारह point plus, Nasdaq future fifty one point यहाँ पे अब दिख रहा है, ठीक है। तो ग्लोबल मार्केट में कोई ऐसी ज़्यादा बड़ी रिकवरी नहीं देखने को मिली है। हो सकता है आज एक रिकवरी आ जाए, क्योंकि ऑलरेडी पिछले तीन से चार ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी हद तक अच्छा करेक्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।